जाड़ा हो और ऐसे कैसन हो सकेला कि सांझ के मूंगफली ना खाइल जाला। जाड़ा के दिन में ना शायद कोनो घर ऐसन होखे जाना मूंगफली ना मिले, आप परिवार के साथ एकर मजा ना लेवे। मूंगफली के असर गरम होला, एही में ठंडा से बचाव में काम आवेला। एकरा संगे संगे होई प्रोटीन भी काम करेला, लेकिन एकरा कुछ नुकसान भी बा जौन की रवा खातिर जानल बहुते जरूरी बा, काहे कि आखिरी ई त रवा स्वास्थ्य के बारे में बा। रोज मूंगफली खाइले से पेट में अउरी फेफड़ा मजबूत होखेला, पाचन की शक्ति बढ़ जाला अउरी भूख कम होखे भी समस्या दूर हो जाला। कुल मिला के ना पेट खातिर एगो रामबाण दवाई बा। अगर रोज भोजन के बाद मूंगफली खाइल जाला तो स्वास्थ्य बनल रहेला, खाना पच जाला, एनीमिया ना होखेला। एकरा में प्रोटीन, फायदेमंद वसा, फाइबर, खनिज, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होखेला। हालांकि मूंगफली स्वास्थ्य खातिर ना निमन होखेला, लेकिन एकर नुकसान भी बहुत बा। जैसे कि अगर केहू के एलर्जी बा त वो आदमी के मूंगफली ना खाए के चाही। हालांकि मूंगफली के असर गरम होखेला, लेकिन एकरा में ना पेट में गैस की समस्या भी बढ़ सकेला। सबसे जरूरी बात ई बा कि मूंगफली पे लाल छिलके कबो गलती से भी ना खाए के चाही। डॉक्टर के मुताबिक ई छिलका आंत में फंसकर नुकसान पहुंचा सकेला। एकरा अलावे मूंगफली खाइला के बाद आधा घंटा तक पानी नहीं पिए के चाही, काहे कि एकरा चलते खांसी के हर संभावना बा। नाजुक त्वचा खातिर भी मूंगफली बहुत खतरनाक होखेला। मुंह में खुजली और चेहरा और गला में सूजन आदि एकर एलर्जी का नतीजा बा। कबो कबो सांस लेवे में दिक्कत, दमा का दौरा भी हो सकेला। ऐसे में ना जैसन ऐसे कोनो एलर्जी महसूस होके तुरंत डॉक्टर से संपर्क करी। अ जबले ऊ ठीक ना हो जाओ तबले कोनो सूखा फल के सेवन मत करी। ध्यान रहे, मूंगफली के ज्यादा मात्रा से आपके शरीर को नुकसान हो सकेला। दिल और बीपी के मरीज को नमक चाहे तले मूंगफली ना खाए के चाहिए। का रवा लोग के ठंड में मूंगफली खाइल पसंद बा? कमेंट करके हमका बताई। साथ ही वीडियो को लाइक करी और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूली।